Hello friends, I am Nisha. Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में लेकर आई हूँ दाल मखनी की रेसिपी, जो सबको बहुत पसंद आती है, लगभग सभी को पसंद आती है और ये पंजाबियों की शान होती है। हर शादी पार्टी, हर ओकेशन में उनके यहाँ बनती है, बहुत ही अच्छी बनेगी और मैं बिल्कुल वैसे ही बताऊँगी जैसे रेस्टोरेंट और ढाबे से भी अच्छी बनकर रेडी होगी, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक कप मैंने एक कटोरी इसको खड़ी उड़द की दाल ली है, ये उड़द की दाल से बनती है। एक मुट्ठी मैंने राजमा ली है, जितनी हम उड़द की दाल लेंगे उसका चौथाई भाग हम राजमा लेंगे और एक मुट्ठी करीब मैंने राजमा से भी कम हमें यहाँ पे चने दाल लेनी है। अगर आप चना दाल नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उड़द और राजमा भी ले सकते हैं। बस ये याद रखिएगा कि जो उड़द है उसका हमको चौथाई भाग ही लेना है राजमा। मान के चलिए एक मुट्ठी करीब हमें बस राजमा लेना है। और ये राजमा को मैंने और उड़द की दाल को मैंने पाँच घंटे पहले भिगो दिया था और तीन चार पानी से इसे हाथों से मसल मसल के धुल लीजिएगा, जिससे कि इसमें के जो भी केमिकल और डस्ट है वो निकल जाए। और चना दाल को मैंने बिना भिगोए इस तरह से डाल दिया है। यहाँ पे मैंने दो ग्लास पानी डाल दिया है इसमें फ्रेंड्स। और इसमें हम थोड़ा सा मसाला डालेंगे खड़ा, ये चाहे आप छोड़ भी सकते हैं। एक तेज़पत्ता, दो लौंग, एक हरी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का। इससे जो गरम मसाले का खुशबू और टेस्ट आएगा ना, इसमें बहुत अच्छा आता है, एक अच्छी सी खुशबू आ जाती है, इसलिए मैंने डाला। थोड़ा सा नमक डालकर इसमें हमें पाँच सीटी लगानी है। तो फ़र्स्ट सीटी हमें हाई फ्लेम पर लगानी है और उसके बाद मैं गैस का फ्लेम लो करके चार सीटी और लगा लूँगी। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की चार प्याज को बारीक कट कर लिया है। चार टमाटर को हम प्यूरी बना लेंगे, इसको अलग बनाना है। और ये अदरक और लहसुन की मैंने प्यूरी बना ली दो बड़े चम्मच। और ये देखिए हमारी दाल पाँच सीटी में अच्छे से गल गई है। इस तरह से हमें दाल बनकर बनाकर रेडी करनी थी। इसमें से हम खड़े मसाले निकाल देंगे क्योंकि उसका टेस्ट हमें फिर अच्छा सा आ गया है और खुशबू भी अच्छी आ गई है, मगर बस हमें इस तरह से मसली हुई दाल रेडी करनी है। और यहाँ पर मैंने एक पतीला लिया है, ये वैसे तो हांडी में बनती है दाल, मैंने पतीला लिया है और उस पतीले में मैंने दो चम्मच देसी घी डाल दिया और दो चम्मच मैं बटर डालूँगी, क्योंकि ये मक्खन में ही बनती है दाल मखनी, तो मक्खन भी बहुत ज़्यादा यूज़ करिएगा अगर आपको पसंद हो, नहीं तो आप देसी घी में भी इसे बना सकते हैं। और जो हेल्थ कॉन्शियस है वो तेल में भी बना सकते हैं जो उनको पसंद हो। यहाँ पे चार मीडियम प्याज को मैंने इसको भून लेना है मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए। हल्की सी गुलाबी करनी है, पूरी तरह से हमें लाल नहीं करना है जिससे कि प्याज का मिठास निकल जाए। तो हमें मिठास नहीं निकालनी है, अगर लाल करेंगे ज़्यादा तो वो मिठास निकल जाएगी। इस तरह से भूनते हुए हमें दो से तीन मिनट हो गए हैं और इस पर लहसुन अदरक का पेस्ट हम डाल देंगे। ये फ्रेश मैंने अभी पीस कर रेडी किया है, दो बड़े चम्मच। तो इसको डालकर अच्छे से हमें भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए लहसुन प्याज भी अच्छे से भुन गई है। अब इसी जगह पे जो हमने टमाटर की प्योरी बनाई थी, अब हम वो ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्योरी को बनाते समय ही मैंने इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च आधे चम्मच डालकर इसकी बना ली है प्योरी, तो जिससे कि ये कलर बहुत अच्छा आएगा। इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा, कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है इस तरह से। तो कलर टमाटर जब भी लें आप तो वो हमेशा याद रखिए Dal Makhani में बिल्कुल पके और रेड कलर के ही टमाटर लें। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार हमें नमक डाल दिया है, क्योंकि नमक पहले भी हमने ऐड किया था उबालते समय दाल, तो उस हिसाब से आप ध्यान में रखते हुए ही दाल में नमक ऐड करें। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और मसालों को, टमाटरों को इतने अच्छे से भूनना है कि जिसमें कि जो ऑयल सेपरेट हो जाए, इस तरह से दानेदार हो जाए। और यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च ली है और उसे भी हम डाल लेंगे। ये पिसी हुई लाल मिर्च है नॉर्मल, ये मैं वो डालूँगी। ये थोड़ी तीखी है, जिसे तीखापन लाने के लिए, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च से तीखापन नहीं आएगा। और यहाँ पर बस दो पिंच दो पिंच मैंने हल्दी डाल दी है। आप हल्दी छोड़ भी सकते हैं अगर आपको हल्दी का कलर नहीं पसंद है इसमें तो, नहीं तो Dal Makhani में ज़रूरी नहीं है कि हम हल्दी डालें। और थोड़ा सा पानी डाल लेंगे तीन चार चम्मच के करीब, और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें मसालों को खूब अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे अच्छे से भूनने के बाद अब हमें ढक कर पाँच मिनट पका लिया है मसालों को मीडियम फ्लेम पे। अब हम देखते हैं, देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छे से भुन के दानेदार हो गए हैं। जो हमारी टमाटर की प्यूरी थी वो भी अच्छे से भुन गई है। तो बस इस तरह से हमें मसालों को रेडी करना था। अब इसमें हम अपनी उबली हुई सारी दाल को डाल देंगे। और दाल को डालते समय जितने बार भी फ्रेंड्स आप चलाएँ उतने बार आप दाल को अच्छे से घोटते हुए, मसलते हुए चलाएँ, जिससे कि दाल में से स्टार्च रिलीव हो, स्टार्च निकले और दाल हमारी मैशी मैशी सी हो, क्योंकि खड़ी दाल इसमें नहीं अच्छी लगती। हमारे राजमा इसमें अच्छे से मैश हो जाए। चने की दाल तो अपने आप ही इसमें मैश हो चुकी है, वो तो बिल्कुल पता भी नहीं चल रही है। और टेस्ट चने की दाल डालने से बहुत अच्छा आता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए मैंने डाला। यहाँ पर मैंने तीन ग्लास मैंने पानी गर्म करके रख लिया है, क्योंकि दाल में कभी भी ठंडा पानी मत डालिएगा। दाल गर्म होती है, उसमें से आप गर्म पानी डालोगे तो दाल का टेस्ट बढ़ जाता है।
नहीं तो आप अगर ठंडा पानी डाल रहे हो तो दाल का जो कहते हैं ना टेस्ट वो उतर सा जाता है मतलब फीका फीका सा हो जाता है। इसलिए हमेशा गर्म पानी डालिए। तो जितना ज़रूरत है उतना हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हमारी दाल गाढ़ी है और काफ़ी देर तक हमें पकानी है, करीब आधा घंटा इस तरह से पकाना है। तो इसलिए हम ढाई ग्लास करीब पानी डाल दिए हैं। ये दो मैंने हरी मिर्च को कट करके चीर कर बीच से डाल दिया है और इस तरह से मिक्स करते हुए इसको ढककर हमें पाँच से छः मिनट पकाना है। फ्रेंड्स, आप बीच बीच में दाल को खोल के मसलते हुए चला लीजिएगा, हम पूरा नहीं दिखा पाएंगे चलाते हुए, नहीं तो लंबी वीडियो हो जाएगी। तो इस तरह से आपको मैं दिखा दूँ, दाल को अच्छे से हमें घोटते हुए चलाना है क्योंकि Dal Makhani बिल्कुल अच्छे से घुटी हुई होती है। और यहाँ पर करीब पाँच से छः मिनट हो गए। अब यहाँ पे एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाल दिया और आधा चम्मच गरम मसाला, क्योंकि मैंने खड़े गरम मसाले भी डाले हैं जिसका फ्लेवर इसमें आ गया है, टेस्ट आ गया है, इसलिए मैं थोड़ा कम डालूँगी। और ये घर का गरम मसाला बना हुआ है तो थोड़ा हार्ड है, इसलिए मैंने आधा चम्मच डाला। अगर आप पैकेट वाला डाल रहे हो तो एक चम्मच डाल सकते हैं, उससे में जितना हार्ड नहीं होता है तो एक चम्मच आप वहाँ पर डाल सकते हो। और इस तरह से देखिए मसलते हुए हमने दाल को अच्छे से पका लिया है और इसको हम ढककर फिर पाँच छः मिनट पकाएंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, और ये जब भी हम दाल पकाएंगे Dal Makhani की तो गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखिएगा, हाई मत करिएगा, नहीं तो ये नीचे से लगने लगेगी। और चलाते रहिएगा बीच बीच में। और यहाँ पर हम एक कटोरी फ्रेश घर की जो मलाई होती है दूध की, हम वो डालेंगे। तो यहाँ पे मलाई खूब सारी डालिएगा, बहुत टेस्टी लगती है ये दाल। मलाई और मक्खन में घी में कंजूसी ना करिएगा। आप घी की जगह मक्खन भी पूरा यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। मगर मैंने घी इसलिए यूज़ किया है कि जो मक्खन है डायरेक्ट गर्म करने से ना जल जाता है, तो आप घी की जगह ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमने मलाई को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मलाई को मिक्स करते करते पाँच छः मिनट तक खुले में ही हमें अच्छे से मिक्स करना था। अब यहाँ पर ढेर सारा धनिया पत्ता डाल देंगे जिससे कि इसका स्वाद और देखने का लुक और बढ़ जाए। अब उसका हम तड़का तैयार करेंगे। हमारी दाल बनकर रेडी है। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच बटर ले लिया है, मक्खन गर्म होने को गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है और इसमें पाँच छः कलियाँ लहसुन की और ऊपर से दो लाल मिर्च को मैंने तोड़कर डाल दिया है। और इसको च, मैं एक चाकू से जल्दी से जल्दी चला लूँगी जिससे कि ये जले ना बस मक्खन और हमारा लहसुन लाल हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स लाल हो गया है। आप चाहें तो यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च गैस का फ्लेम बंद करके डालकर आप तड़का लगा सकते हो, मगर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पहले डाली है इसलिए मैं नहीं डालूंगी। और यहाँ पे मैंने मक्खन का तड़का दे दिया लहसुन के साथ और दाल का टेस्ट और स्वाद इतना बढ़ जाता है इस तरह से तड़का देने पे फ्रेंड्स। और दाल की खुशबू पूरे घर में महक गई है।
तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा इस तरह से दाल और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है, हमारी दाल बनकर रेडी हो गई है। तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ कितनी टेस्टी दाल है। और फ्रेंड्स, ये बासी हो जाती है ना एक दिन पुरानी तो ये और टेस्टी लगती है दाल। तो यहाँ पे देखिए मैं एक फ्रेश घर की जो मलाई होती है ना, उसी से मैंने गार्निशिंग की है। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी Dal Makhani बनकर रेडी है। तंदूरी से खाइए, राइस से खाइए राइस से खाइए, या आप चावल, रोटी किसी चपाती से भी खाइए, बहुत अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स, Dal Makhani की ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके लिखकर मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पंजाबी Dal Makhani कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching this video. Bye bye friends.